सवी अकॉल ए इवनिंग मैं हूँ आर्जु काज्मी और आप देख रहे हैं पॉइंट ओ फियू हमारे साथ हैं जी सीनियर जेट शर्टरी साहब और आप सभी लोग जो हैं वो उनको जानते हैं का यूट्यूब चैनल भी देखते हैं और बहुत कुछ हम सरसे सुनते हैं और उसको सुने की भी कोशिश करते हैं बहुत शुक्रिया के आजा पाएं तांक्यू सो मच तांक्यू आर्जू सर्थारी दुनिया जो है चाहे अगर हम खास्तोर पे साउथ एशिया की बात करें भारत को देखें या बिंचमादेश को देखें और दुसरी कंट्रीज को तो वो इंटरनेट के जरिये बहुत से रोजगार जो हैं बहुत सी जॉब्स जो हैं वो क्रियेट होती हैं और लोग उसमें काम करते हैं पाकिस्तान में पर काम करने में जो है वो इंटरस्ट रखते हैं और कर भी रहें लेकिन पाकिस्तान में कुछ अरसे से हम देख रहे हैं एक तो सोशल मीडिया पर बैन लगा हुआ है वीपीएन के बगार उपर नहीं होता है साथ-साथ इंटरनेट सर्विसेज भी काफी खराब चल रही है कहा यह जाता है कि जी जो अभी मिनिस्टर साहिब आई थी शिजा फात्मा उनका कहना यह था कि जी आपको वीपीएन यूज़ करते हैं इस वज़जा से इंटरनेट कराब है तो जबके चार-पाइच दिन पहले इंटरनेट का इतना बुरा हाल था कि जैसे मैं और आप बात कर यह आगे बढ़ पाएंगे जी बड़ी बदकिस्मती की बात है यह कि हम कभी स्क्यूरिटी के नाम पे और कभी ब्लैस्वमी के नाम पे इस तरह की रिस्ट्रिक्शन इस तरह के बैन लगाते रहे हैं आपके इलमे होगा कि एक दफ़ा तो तीन साल के लिए यूट्यूब ब कम्यूनिटी है वो उसको किस तरह से लेगी अभी जो है अकील खुर्शीद साहब का एक ट्वीट मैंने देखा वो निया टैल के चीफ टिकनलोजी आफिसर हैं तो उन्होंने कहा थी इंटरनेट इन पाकिस्तान इस एफेक्टिवली डेड तो वी आर मुविंग तो़र्स द जजबती बियान दे दें तो यह बहुत ही अफसोस की बात है पिछले दिनों हभीब अकरम साब का एक मैं देख रहा था स्टेटमेंट उनका विलॉग था कि वहावल नगर गए तो वहां पे एक नौजवान ने उनको कहा कि जी मैं बड़ा इंप्रेसिव हूं आपसे और मै आप मेरे साथ ना इस वीगो डाले में बैठें तो यह कहते है यार वीगो डालों से तो मुझे बहुत डर लगता है उसके डरने की कोई बात नहीं आप आईए तो उसने अपनी कहानी सुनाई कि मैं एक गरीब आदमी हूं मेरे पेरेंट्स तो थे कोई अमीर नहीं थे लेक लाता है उसका कुछ हरसे के बाद फोन आया और वो रो रहा था कि हमारे बहुत सारे लोग जो हैं बेरोजगार हुगे हैं और उनके घरों के चुले जो हैं उनका जलना मुश्कल हो गया इस तक हलात खराब हुए हैं तो उसके बावजूद भी ऐसा लगता है कि हमारे जो पर जून ही रिंग थी कितने लोगों का रुजगार कितने लोगों के जो हैं हालात जो हैं वो हम खराब कर रहे हैं और पहले ही आपको पता है कि इतनी इंटरनेट कंपनिया हैं जो पाकिस्तान में आपरेट ही नहीं करती मतलब अमजान जो है अमजान पाकिस्तान में दे और नजायस फाइदा उठाया एक चीज मंगवाली और उसके बाद का जी इस में तो डिफेक्ट है तो वो फिर कहते है अच्छा यार चीज भी आप रख लो क्यूंकि उसकी शिपिंग के चार्जे इतने ज्यादा बन जाते हैं तो वो चीज भी रख लेते थे और फिर उस स्क्यूरिटी के नाम पे हो चाहे ब्लैस्वमी के नाम पे हो इन से हम जान चुड़ा हैं बिलकुल ऐसे ही लेकिन सारी बात सिर्फ इंटरनेट तक नहीं है बाकी जगा भी हमने यही देखा है कि चाहे वो फैसलाबाद की फैक्टरीज हों जो के सौ के करीब कहा जा रहा है क बंद हो गई है और जाहिर है कि जो फैक्टरी के ओनर होंगे वो समझे किसी और जगा देंगे कुछ और शायद कुछ कर ले लेकिन जो वर्कर्स हैं वो कहा जाएंगे इंटरनेट के जरिये सिर्फ यूट्यूब नहीं चलता है सिर्फ सोशल वीडिया नहीं है बहुत सी ऐस अब वो नहीं काप पूरे कर पा रहे हैं चाहिए वहां उसरे टो चाहिए यूटिलिटी बिल्ज हो आपके ख्याल से जो इस वक्त गर्मिंट है या जो पहले गर्मिंट रही है या वो लोग जो पॉलेसी बनाते हैं उन्हें कोई फरक नहीं पढ़ता कि पाकिस्तान की हालत खराब से खराब हो रही है जी ऐसा ही लगता है कि उनको कोई फरक नहीं पढ़ता और आपको पता है कि एक सर्वे हाली में आया था कि जिसमें कहा गया कि 94% of Pakistanis they want to leave Pakistan it is a damning indictment of the country itself कि वो मुल्क जिसके 94% लोग मुल्क छोड़ के जाना चाते हो तो what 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 image does it have in the international community कि हम क्या कर रहे हैं और हम जो है वो वो कहते हैं ना कि first law of holes is stop digging कि अगर आप गड़े में गिर जाएं तो कमस्कम digging ना करें मजीद उससे बाहर निकलने को हम गड़े में भी हैं और उसको मजीद खोदते भी जा रहे हैं तो यह बहुत ही बदकिसमती की बात है और हमारे हैं कोई ऐसे elder statesman नहीं हैं जो हमारी हुकमरान हैं उनको समझा सकें कि इस political crisis से भी निकलें और economy को भी बूलें अपने जो cherished उनके वो हैं ना narratives उन से भी बाहर निकलें उसको तनकीदी नजर से देखें कि इस narrative ने आपको क्या दिया है पिछले 70-75 साल में और जो लोग इसको question कर रहे हैं उनक पे फत्वे ना लगाएं घदारी के और गेर मुहिब वतन होने के उनकी बात को सुनिये अगर वो गलत बात करते हैं तो you have all the all the resources to contradict them लेकर उनको बात तो करने दीजिए बिलकुल ऐसे यह दूसरी तरफ से पंजाब government कहती है कि जी हम इसलामाबाद में आई-टी पार्क बनाएंगे उसमें 10,000 jobs create होंगी और आई-टी में आगे जाएंगे internet के बगएर आई-टी लोगों ने बहुत एतरास किया तो minister साहिबा कहती है कि आप लोग VPN यूज करते हैं सबी VPN लगा रहें तो यह कहना कि internet इसलिए खराब हुआ है क्योंकि आप लोग VPN यूज करते हैं दूसरी तरफ आई-टी पार्क बना रहे हैं और internet का जो हाल है वो सारी दुनिया देख रहे हैं तो यह दो दो game कैसे खिलते हैं यह लोग यही तो contradiction है ना कि खुद अपने contradiction नह बाहर कर रही है वो they get suspicious कि आपकी location क्या है यहां पर तो Netherlands आ रहा है यहां पर यूके आ रहा है यहां तो Brazil आ रहा है तो यह जो मसाइल है इससे confidence पैदा नहीं होता और फिर उनकों यह होता है कि यह तो लोग वक्त में delivery नहीं दे सकेंगे तो वो दूसरे मुलकों में चले जात तो इनको देखना चाहिए अपना तर्कीदी जाइजा लें कि हम क्या करने जा रहे हैं उसके long term consequences क्या है पुलिटिकल अगर crisis है deadlock है उससे निकलने की कोशिश करें और यह crisis भी तो इन्हों नहीं पैदा किया ना पहले एक party को निकाला फिर दूसरी को निकाला सो और अब जो party है वो भी चल तो नहीं पा रही है लेकिन साथ यह security का भी एक दुम चलना लगा देते हैं कि हम तो security के वज़ा से ऐसा कर रहे हैं जबके हाल यह security का आपने देखा कि लावर में एक जर्मन टोरिस्ट आया उसको लूट लिया गया किस किस तरह के यहां पे जो मुबाइल डेटा सर नहीं चल रहा पाकिस्तान में अगर हम घर से बाहर यह office से बाहर कदम रखें मुबाइल डेटा बंद हो जाते हैं तो लोग जो है वो दूसरे के साथ contact में नहीं आ पा रहे हैं बिलकुल सही और अब यह देखिए ना अभी मैं हामिद मीर का interview देख रहा तो यहां तक बातें करना शुरू हो गया है लोग तो इन चीजों को हमें तनकीदी नजर से देखना चाहिए और खुद अपने मफाद को देखना चाहिए कि हमारा मफाद किसमे है अब तालिबान को हमने कितना ज्यादा प्रमोट किया यह नहीं अमरीका से नेटो से लड़ रहें कि हमने सुपोर्ट किया तालिबान को और जब तालिबान आए थे एक्तदार में तो हमारे प्राइमिनेस्टर ने क्या कहा था जी जनجीरें तो ढट दी यह घुलानी की वहीं जो हैं जनजीरे तोडने वाले वह जो हैं जो हमारे दोस्तिछूं करते है अब वहाद We are wrong with the policies. और आप उन लोगों को पसंद नहीं करते हैं, उनको बरदाश्ट करने के लिए त्यार थेआर नहीं जो इन policies को criticize करते हैं, rational तका से करते हैं, जजबाती तरीके नहीं करते हैं, तो उनको आप कहते हैं जी ये घगधार हैं, unpatriotic हैं. तो इस रवश पे प्लीज नजर सानी कीजिए और अपनी तरकीदी अपनी जो है पॉलिसी उन पे भी तरकीदी नजर डालिए कि आपकी किस पॉलिसी ने मुलक को कितना फाइदा दिया है और कितना नुक्सान किया है पाकिस्तान में एक्स्ट्रीमिजम जो है वो भी बढ़ता चला जा रहा है अभी हमने कुछ दिन पहले देखा कि सुआत में टीलपी के लोगों ने किस तरह से एक इनसान को जिन्दा जला दिया लेकिन अब वही टीलपी जो है वो ना सिर्फ ये के सिटिंग चीफ जस्टिस ज लेकिन इमरान खान को जो सपोर्ट करने उठेगा या कोई टूइट लगा देगा बात करेगा उसको अरेश्ट कर लेगे लेकिन टीलपी को बैन करने की हमत इनके अंदर क्यों नहीं आ रही है उसमें भी बैन करेंगे भी तो वो किसी और नाम से आ जाएंगे और आपको पत पिंडी में तो उन में आप जा कि पैसे बांटें तो वाट काइंड अव मैसेज आर यू सेंडिंग तो इन्टरनेशनल कम्यूनिटी तो यह तो बहुत ही बदकिस्मती की बात है और फिर देखिए हमारे हां महाशरे में भी एक तरफ हम कहते हैं कि हमारे हां तो बहुत इनल पाकिस्तान अगर उसको भी पिरियट को अब शामिल कर लें मुफ्ती मुनीब ने तो यहां तक कहा था कि उनके जनाजे में धाई मिलियन लोग शामिल हुए थे यानि 25 लाक तो अगर 25 लाक लोग शामिल होते हैं एक ऐसे शक्स के जनाजे में जिसने जो गार्ड था जो बा की जहनियत पाई जाती हैं किया ख्यालात है क्या सोच है तो अनफॉर्चुनेटली हमारा जो नजाम तालीम है इजूकेशन सिस्टम है उसमें भी तनकीदी सोच जो है उसको इंकरिज नी किया जाता और एक जजबाती जो है तरीके कार जजबाती सोच उसको प्रमोट किया है इसी तरह से आप देख लीचे खादम रिजवी साहब का जनाज़ा जो था कितना बड़ा था लहूर में किस तरह की लैंगुज यूज किया करते थे एक दफ़ा अजान हो रही थी और उनसे कहा गया कि जी तक्रीर बंद कर दें तो उनका था वहाबियां दी अजान दा कोई और उसके मकाबले में आप देखिए हम कितना मेलाइन करते हैं प्राइम निस्टर मोधी को उनका एक जलसे का आपने देखा होगा फुटेज की जब अजान हुई तो उनने अपनी तक्रीर रोक दी तो इसके बावजूद हम यह कहते हैं जी मोधी इस बैड गाई एंड आदात हैं हमारे तो इन पर हमें जरूर करना चाहिए इसके बगार को बेतरी नहीं आ सकती मेरे ख्याल में सर जब हम स्कूल में थे या कॉलिज में थे तो हम देखते थे कि एक खास तबका ऐसा होता था जिसको इंतिहा पसंद कहा जाता था या यह कहा जाता था जी मदर्से के लोगे और ऐसे उन से हमारा डारेक्ली कोई इंटरेक्शन हमारी नहीं होती थी हम सिर्फ सुना करते थे जैसे जैसे पाकिस्तान सालों में आगे गया है तो बज़ा इसके कि हम थोड़े मौर्डन होते हमने यह देखा कि उसी जहनियत के लोग अब हमारे ड्राइंग रूम में बैठने लग रहें यह चीज़ आपको लगता है कि एडूकेशन से भी कोई फरक नहीं पड़ा हमें जी मेरे एक जानने वाले थे इदर पिंडी में रहते थे और बाहर के पड़े हुए थे पिएच्डी की थी उन्होंने इस्टन यॉरप से वो कहने लगे कि मैंने एक दफा किसी ने पोता वो मुझे कहने लगा दादा आपके ख्यालाद जो है ना वो बहुत खराब हैं और आपकी सजा यह है वो तन से सरतन से जुदा सरतन से जुदा उससे का ले आओ फिर कोई तर्वार ले और मेरे गर्दन उतार दो इस हद तक फैमिली के अंदर और वो कोई अनपड़ ले आप देखिए ना वो बन्दा जिसने पी-च्डी की है उसका पोता उसको यह बात कर रहा है तो यह लमा फिक्रिया होना चाहिए तिंकिंग पाकिस्तानीज के लिए जो हुकमरान है हमारे उन के लिए हमारी मिलिटरी के लिए कि हम जा किदर रहे हैं हमारे हाँ यह सोच क क्राइम कर रहे होते हैं और चाहे साओधिय अरब को देख लीजिए, UAE को देख लीजिए, लंदन में देख लीजिए, UK में क्या कुछ हो रहा है, तो यह वाली सोच, मैंने एक-दू लोगों से भात करें, जिये गाउं के लोग हैं, इस वज़ा से ऐसा करें, तो गाउं के लोगों को आप ऐसा समझेंगे, मैंने दो शहर के लोगों को भी ऐसा ही देखा है, तो यह बाहर जाकर भी, किसी दूसरी कंट्री जाकर भी कुछ इस पे आप देखे ना थोड़ी सी रिसर्च करें कौन था गाउं का आदवी वो जिसने वो न्यू जॉक में किया था टाइम स्कुएर में बामिंग की कोशिश की थी उसका बाप एर फोर्स में था और अच्छा खासा उसका करीयर था वहां पे उसने सारा वो दाओ पे लगा क तो वो ध्माका करने की लोगों को मारने की कोशिश की अब बाकी लोगों को भी आप देख लें कि गाउं के लोग कौन से हैं एक और था जिसने सबसे पहले वो किया था C.I.A. के हैड आफिस के बाहर चला गया था और बोतीन लोगों को मार दिया था C.I.A. के वास फर्म कोईटा, C.I.A. के विलेज इडिएट नहीं था कि जिसका एक्सपोजर नहीं था तो यह ऐसी बहाने हैं और जब तक हम इसका इतराफ नहीं करेंगे इसको कंफेस नहीं करेंगे कि एक प्रॉब्लम है तो उस वक्त तक इसका हल नहीं हो सकता We have to be honest about it बजाए इसके कि हम यह बहाना बाजी करें पर जी नहीं नहीं यह तो गाउं के लोग हैं और फिर शेहरों के लोग कौन से कोई दे दे आ, they are models of enlightenment तो इस तरह की बहाने बाजी जो है ना यह counter productive है मेरे श्याल में जाराए पाकिस्तान ऐसी किसी चीज़ की तरफ क्यूं नहीं जा रहा है भी foreign office ने दो दिन पहले पिर का कि हम कोई ऐसी बात नहीं करें हम कुछ ऐसा नहीं सोच रहे ते trade दुबारा कोली जाए या उनसे फिर का जाए जबके यहां पर लोगों की हालत यह कि आपने भी जैसे बताए कि कितने person लोग जो हैं वो बाहर जाना चाहते हैं और जो यहां पर मुझूद हैं वो खुदकुशिया कर रहे हैं यह भी record पर है कई लोग खुदकुशिया कर चुके हैं तो यह भारत के साथ हमने क्या जिद लगा के रखिये कि हमने कुद नहीं करने जी मुझे कि कल एक message मिला रावल पिंडी से मेरे वो जानने वाला है मैंने एक दवा उसके भाई को लिफ्ट दी उसके पास मेरा number था उसके दूसरे भाई के साथ शेयर किया तो जब भी उसको कोई मसला होता है तो मेरे साथ वो शेयर करता है अब मुझ कहने लगा कि पूरे दिन से कुछ नहीं खाया हमने बच्चे के लिए दवाई लानी है उसके पैसे नहीं है मेरे पास तो इस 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 सूरत हाल तक लोग पहुंचे हुए हैं और आप जो हैं अपनी पॉलिसी पे नजरे सानी करने के लिए तयार नहीं है हमारे फॉरन मिनिस्टर ने जो डेप्टी प्राइम मिनिस्टर उन्हों ने भी इशारा दिया था कि हम इंडिया के साथ ट्रेड करेंगे लेकिन फॉरन आफिस में कहा दिया जी नहीं यह नहीं होगा तो इसका मतलब है कि आप अफ्रेन nosso की बात भी नी सन रहें तो फॉरन Knowledge की पॉलिसी जो है वो फॉरन मिीनिस्टर की पॉलिसी से डिफॉरंट है इसी तरह से आपको याद है कि वो प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान में किया था एज कॉमर्स मिनिस्टर उन्होंने इंडिया से ट्रेड की अजाज़त दी और फिर प्राइम मिनिस्टर के तौर पे उसी समरी को रिजेक्ट कर दिया तो यह तो हम पूरी दुनिया को बता रहे हैं कि वी आर नॉन सीरियस पीपल डोंट टेक अस सीरियसली लिकिन सीरिया फैसले तो कहीं ओट से होते हैं लोग ये भी कहते हैं कि ये फैसले यह नहीं करते हैं जयसे शहवाज चरीप साब के लिए कहा जाता है कमजोर तरीन प्राइम मिनिस्टर है पाकिस्तान के और इनके सारे फैसले जो हैं वो रावल पिंडी से या जी एच क्यू से या एजनसीज करती हैं इस्टाइबलिशमेंट करती है यह नहीं करते हैं यह भी सही होगा लेकिन एक मौका मेरे ख्याल में आया था इमरार खान जब प्राइम मिनिस्टर थे कि जब मिलिटरी एस्टैबलिशमेंट ने इंडिया के साथ पीस नेगोशियेट किया और अनफॉर्चनेटली जो हमारे पास इतला आई कि उसमें शाम एमुद कुरेशी ने वो एक मंदर है बलोचस्तान में वहां भी जाएंगे इसलामबाद आएंगे और ट्रेड रिलेशन्स और स्पोर्स रिलेशन्स उनको रिस्टोर करने का एलान करेंगे तो अब उसके बाद आप देखिए कि इमरान खान ने इतनी सुनहरी एक अपरचुनिटी जो थी वो जा जा गया है उससे तो ये लग रहे है कि अमरान खान किसी और के कहे में चल रहे थे नहीं मतलब उसके अगर आर्मी चीज़ ये कह रहे थे कि हमें ये निगोशियेट कर लिया है तो इसका मतलब है कि इस्टैबलिश्मेंट की तिंकिंग यही थी कि हमारी एकानोमी जो है ना उसकी जो सिचुएशन है उसके पेशन है इस इस अगर और उसमें मेरे खैल है कि बाजबा सहाब को एक एज हासल था कि वो एफरिका में एक इंडियन मिलिटरी आफिसर के साथ काम कर चुके थे और इस तरह से जब आपका आरुफ होता है इंटरेक्शन होता है तो आपका ज इस तरह से आपके अलमें होगा कि मेजर जनरल महमूद दुरानी जो अमेरिका में अमबैसिडर भी रहे जिनको इंडिया में बहुत से लोग जनरल शान्ती भी कहते हैं उन्होंने एक च्छोटी सी किताब लिखी है वो पढ़ने के लाइक है तो वो कहते हैं कि मैं अमेरिका कैप्टन के साथ इंटरेक्शन हुआ तो हमारी दोस्ती हो गई और मुझे ये लगा कि ये भी इंसान ही है हमारी तरह तो ये जो है जब तक आप पीपल टू पीपल कांटेक्ट नहीं करेंगे तो ये नफरत जो है इसी तरह बरकरार रहेगी तो इसके लिए बहुत जरूरी है कि हम दोनों मुल्क जो हैं एक तो एक दूसरे को नुकसान पहुंचाने की तबाह करने की बाते ना करें और एक दूसरे का फाइदा सोचें और ये कोई जीरो सम गेम नहीं है कि हमारा जो फाइदा है उनका नुकसान होना चाहिए उनका जो नुकसान है वो हमारा फाइद होना चाहिए विन-विन सिचुएशन हो सकती है अगर्चे बहुत सारे इंडियन अब यह कहना शूरू हो गए जी वी डोंट वांट वांट वे रिलेशन्शिट विल पार्टिस्तान लेकर उनके भी जो सोचने समझने वाले लोग हैं उनको अंदाज़ा है कि पाकिस्तान के सा किसी वक्त भी कोई चोरी चुकारी हो सकती है तो वैसे भी वो कहते हैं जी रीजन तरक्की करते हैं मुल्क नहीं करते हैं तो अगर हमारा रीजन तरक्की करेगा इंडिया के लिए भी फाइदा मांद है चाइना के लिए भी फाइदा मांद है चाइना तो पाकिस्तान को कित अब हमने एकनी नफरत पाली है कि उस नफरत का हम इतना शकार हो गए है कि अपना फाइदा भी भूल गया है मगर सर वो भी तो कहते हैं कि टेररिसम रोकने की बात करता है बहरत तो वह तो हम रोक नहीं पा रहे हैं उनके अभी भी कश्मीर में कुछ ना कुछ उदाम मचा रहता है. लेकर उसका, देखिए ना क्या फाइदा हो रहा है पाकिस्तान को. What is Pakistan gaining by that? तो सोचने की जरुरत है उसको सोचें कि एक hard thinking की जरुरत है, इसको revisit करने की जरुरत है, कि इस तरह करके क्या आपको कुछ फाइदा हो रहा है, नहीं हो रहा है, और कौन लोग हैं इसके पीछे, वो क्या अचीव करना चाह रहे हैं? Do they want a nuclear exchange between the two countries? उनको अंदाजा नहीं है कि इसमें stakes कितने हाई हैं. तो बहुती वदकिस्मती की बात है ये, और अप्टेल में हैं कि ये बात करना पाकिस्तान में काफी मुश्किल है, बहुत काम लोग हैं जो इस तरह की बात कर पाते हैं, वरना लोग जो हैं अपने comfort zone से निकलना नहीं चाहते हैं. बड़े-बड़े हमारे academics, हमारे diplomats, ambassadors, वो retirement के बाद भी नहीं सच बोलते हैं, पता होता है उनको, स्वारी दुनिया देखी होती है, किस तरह से बाकी दुनिया ने तरकी की, किस तरह से South Korea ने तरकी की, Singapore ने की, इवन UAE ने देखी है कैसे की, ये मुल्क 71 से पहले exist नहीं करता था, यहां पे इंडिया की currency चलती थी, आज इनकी जो है currency पाकिस्तान से, इंडिया से आगे है, सो हम सीखने के लिए भी तयार नहीं हैं, हमने नफरत ने तबाह कर दिया है, मुनीर न्याजी का शेर आपने सुना होगा ना, गैर से नफरत जो पाली, इंडिया की खर्च खुद पर हो गई, जितने हम थे हमने खुद को उससे आधा कर लिया, बिलकुल ऐसे ही सार, हमारी नफरत और हमारी चिडने या हमारे हमारा जैलिस होना जो भी कह लिए उससे नुकसान सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान का अपना ही हुआ है, बाकिस सब कंट्रीज चाहे, वो इवन अफगानिस्तान को देख लिए, जो भी एकॉनमी में हम से आगे चला गिया है, बारत की तो खेर क्या ही बात करें, तो मेरा ख्याल है कि अस वक्त रीजन में इस वक्त सबसे बुरा हाल वो पाकिस्तान का है, और उसमें डेफिनेटली हमारा अपना ही हाता है, बहुत शुक्रिया सर के आज आपने जॉइन किया थैंक यू सो मच थैंक यू